Good morning. अभी बजे हैं 4 और मैं उठ गई हूँ, घूमने जा रही हूँ। इतनी ही मेहनत करनी पड़ती है वजन घटाने के लिए। दिखाऊँ आपको टाइम।
देखो सुबह के 4 बजे हैं, 1 तारीख है, छठा महीना 2022। इतने बजे मैं घूमने जाती हूँ और 5:30 तक मैं वापस आती हूँ, 1.5 घंटा। उसके बाद मैं आके एक्सरसाइज करती हूँ, पानी पीती हूँ तसल्ली से बैठ के, और उसके बाद मैं पीती हूँ कॉफ़ी ब्लैक विदाउट शुगर, क्योंकि इसे पी के मुझ में एनर्जी आती रहती है। क्योंकि सुबह इतनी सारी एक्सरसाइज करके मुझे थकान थोड़ी सी फील होती है, लेकिन वीकनेस किसी भी तरह की मुझ में नहीं है, ना ही मुझे एक्स्ट्रा भूख लगती है, ना ही किसी भी चीज़ की इच्छा होती है। तो ये सब कॉफ़ी वगैरह पीने के बाद अब मैं थोड़ा सा घर का काम कर रही हूँ, क्योंकि मंदिर थोड़ा गंदा लग रहा था, रोज़ आंधी आ जाती है और मंदिर में खुला है तो धूल ज़्यादा बैठ जाती है, तो इसलिए वैसे भी मैं 8-10 दिन में तो क्लीन करती हूँ, तो मैंने सोचा चलो आज कर देते हैं, डे भी ठीक है, वेडनेसडे है, तो पहले मंदिर मैंने क्लीन कर दिया है। देखो भगवान सब तैयार हो गए हैं, बस लड्डू गोपाल बचे हैं अभी नहाने के लिए। अब मैं पहले नहा धो ली सब, ये लड्डू गोपाल भी नहा लिए हैं, और मैं पूजा करके अब नाश्ते की तैयारी करती हूँ। और उससे पहले मैं आपको दिखाती हूँ अपना वेट कि मैंने कितना weight loss किया है। अब देखो आप 86.6, और अभी आ गया आप देखना मेरा वेट पिछले वेडनेसडे को कितना था, तो आप अंदाज़ा लगाना कि मैंने कितना लूज किया है। और आज पायल की फरमाइश पे बन रहा है ढोकला, नमकीन वाला बनेगा, मीठा नहीं बनेगा, क्योंकि इसको ज़्यादा पसंद आया तो मैंने बना दिया था। और ये मैं अपने लिए बना रही हूँ मूंग दाल चिल्ला। और ये मैंने सुबह ही भिगोई थी दाल, क्योंकि रोज़ दाल खाते हुए मैं अभी थोड़ी सी ऊब गई थी, मैं चलो आज चिल्ला बना लेते हैं। ये मैंने अच्छे से पीस ली है मिक्सी में डाल के, और बारीक सा पेस्ट बनाया, बहुत बारीक भी नहीं, दानेदार सा पेस्ट है। अगर आपको बिल्कुल पतले पतले से चिल्ले बनाने हैं तो आप इसको फाइन पेस्ट भी बना सकते हैं, बहुत देर चलाएं पानी डाल के तो ये फाइन हो जाएगा। इसमें मैं एक गाजर, एक हरी मिर्च और एक छोटी प्याज डाल लूँगी, इसका टेस्ट थोड़ा बढ़ जाएगा, बोरिंग नहीं लगेगा खाने में। वैसे बहुत टेस्टी लगता है, मैं पहले भी बनाती हूँ। स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे इसमें, और थोड़ी सी लाल मिर्च डाल लेंगे। मिर्च मैंने इसमें पहले भी डाल ली है तो इसलिए थोड़ा देख के डाल रही हूँ। थोड़ा सा सूखा धनिया डाल रही हूँ, और ये मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा साबुत जीरा, क्योंकि साबुत जीरा ना weight loss में काफ़ी हेल्प करता है। और मैं दाल में भी 2 चम्मच साबुत जीरा ही डालती हूँ, क्योंकि मैं उसमें तड़का तो लगाती नहीं, साबुत जीरा जब उसको उबालती हूँ तभी डाल देती हूँ। एक अच्छा सा पेस्ट बना लूँगी मैं। इसमें मुझे और थोड़ा सा पानी डालना है, इसमें गिलास में पानी नहीं है, देखो मैंने थोड़ा सा पानी लिया और इसमें जार में घुमाते हुए इसमें डाल दिया है। तो मेरा ये बैटर तैयार हो गया है।
और आप यकीन मानिए मैं सब चीज़ खा रही हूँ, केवल रोटी छोड़ रखी है और थोड़े से चावल। एक दिन तो बल्कि पुलाव बना था तो मैंने पुलाव भी खाया था थोड़ा सा शाम के समय, आधी कटोरी, और दाल खाई थी, मतलब दाल तो रेगुलर मैं खा ही रही हूँ। और इतना अच्छा weight loss हो रहा है बिना किसी वीकनेस के, और ना ही किसी की भी चीज़ को खाने की इच्छा होती है। देखो ये मैंने तवा रख दिया था, उस पर थोड़ा सा घी लगा के, और अब मैं इसको बैटर को अच्छे से इस पर फैला दूंगी और थोड़ी देर के लिए हम इसको ढक देंगे जिससे ये अच्छा सा कुक हो जाए। अब किसी भी थाली वाली से, प्लेट से उल्टा करके इसको ढक दें तो ये अच्छा सा कुक हो जाता है भाप में, क्योंकि ज़्यादा तेल घी तो हम डाल नहीं रहे इस पर, तो हल्का हल्का सा डालना है। अब इस साइड भी मैं इस पर आधा चम्मच घी डाल दूँगी और इसको अच्छे से हम पलट देंगे। दूसरी तरफ से भी करारा होने तक हम इसे अच्छे से सेक लेंगे। और ये एक बहुत ही अच्छी डिश है weight loss के लिए, जो लोग नहीं, और आप बिना weight loss के भी खा सकते हैं, टेस्टी लग रहा था काफ़ी, तो इसलिए आप इसको अगर आप weight loss नहीं कर रहे हैं तो भी खा सकते हैं, और अगर आप करना चाहते हैं तो बहुत बेहतर होगा। देखो मैंने 2 चिल्ले बना लिए हैं, मेरे लिए 2 बहुत हैं। ये पायल का नाश्ता है, पायल को नमकीन ढोकला मैंने आपको बताया इसी के लिए बना है, तो ये मैंने इसको दे दिया है। और अब मैं लगा लेती हूँ अपनी प्लेट, क्योंकि मैं इतनी जब पूजा वूजा करने के बाद मुझे इतनी तेज़ भूख लग जाती है, क्योंकि बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज हो जाती है ना, कैलोरी बर्न हो जाती है ज़्यादा, तो फिर खाना चाहिए मेरे को जल्दी से पेट भर के। तो मैंने प्लेन दही ली है ये, आप चाहे तो इसमें नमक वमक डाल सकते हैं। और आ जाओ आप भी खा लो। और देखो अब मैं आपको दिखाती हूँ अपना उस लास्ट वेडनेसडे का वेट। देखो 89.1, और ये आज का है 1 तारीख का, 1 जून, 86.6। मेरी उम्मीद से कहीं ज़्यादा है ये। Thank you for watching.